2024 का लोकसभा चुनाव ठीक सामने है, बिल्कुल सिर के ऊपर आ गया है। और 2024 के चुनाव से पहले जो मेन हिंदू मुसलमान का एक लगातार हम देख रहे हैं पिछले कई सालों से, वो मुद्दा शांत हो गया था। कभी सुर्खियों में राहुल गांधी है, कभी अखबार में टीवी के अंदर जो है वो विपक्ष की एकता को लेकर के बात हो रही है, कभी अरविंद केजरीवाल को लेकर के बात हो रही है, कभी ममता बनर्जी को लेकर के बात हो रही है, कभी अखिलेश यादव को लेकर के बात हो रही है, लेकिन बीजेपी की बात नहीं हो रही थी, सरकार की बात नहीं हो रही थी, विपक्ष के चेहरे दिख रहे थे, विपक्षी एकता दिख रही थी, 18 पार्टियों की मीटिंग हो रही वो दिख रही थी, लेकिन हिंदू मुसलमान का जो एंगल था वो शांत हो गया था। टीवी की स्क्रीन से और अखबारों की सुर्खियों से वो शांत होकर के ठंडा पड़ा हुआ था। लेकिन पिछले कई साल से एक दुर्भाग्य से हम ट्रेंड देख रहे हैं, रामनवमी और रामनवमी और रमजान अक्सर जब साथ साथ में आते हैं तो कैसे जो है शोभा यात्रा के नाम पर उपद्रव होता है, कैसे हिंसा होती है और कैसे ये देश के अलग-अलग शहरों में, अलग-अलग राज्यों में होती है, या यूँ कहें कि पूरे देश में ट्रेंड हो गया है। मैं आपको खबरें दिखाता हूँ, कई राज्यों की मैं आपको खबरें दिखाता हूँ और इन राज्यों की क्रोनोलॉजी को आप समझिए, कैसे जो है वो यहाँ पर लगातार हिंसा वो देखने को मिल रही है। एबीपी न्यूज की खबर आप देखिए, और ये बाकायदा जो है वो गोल धारे में मैंने किया है ताकि आप समझ सके, गहराई से समझें। रामनवमी के ऊपर शोभा यात्रा पर पथराव, दर्जनों गाड़ियाँ फूकी, रामनवमी पर देश के कई शहरों में बवाल, 70 से ज्यादा गिरफ्तारियाँ। तो अलग-अलग हिस्सों में, देश के अलग-अलग हिस्सों में जो है ये हो रहा है रामनवमी के ऊपर। एक खबरें पहले आती थी कई साल पहले, आज से 10 12 15 साल पहले, कि कैसे जो है वो रामनवमी को भव्य तरीके से मनाया गया, झांकियाँ निकाली गई, लोगों ने जो है भंडारे लगाए, सारी बातें जो है निकल करके सामने आती थी। लेकिन अब, अब होता है कि रामनवमी के बाद में 2 दिन तक हिंसा चलती रही। एबीपी न्यूज ने लिखा है रामनवमी पर कई शहरों के अंदर जो है वो बवाल हुआ है। अमर उजाला की खबर आप देखिए, हावड़ा से हासन तक रामनवमी पर शहर शहर हिंसा, जाने किस किस जगह पर हुआ उपद्रव। और देखिए एक खबर मैं आपको, ये अलग-अलग खबरें तो मैं आपको दिखाऊँगा ही। स्मृति ईरानी का बयान आप देखिए, स्मृति ईरानी क्या कह रही हैं, बंगाल में रामनवमी के जुलूस के दौरान हुई हिंसा पर स्मृति ईरानी ने सीएम ममता बनर्जी पर कई गंभीर आरोप लगाए। मैडम कह रही हैं, मोदी जी की लोकप्रिय सांसद माननीय स्मृति ईरानी जी कह रही हैं कि स्मृति ईरानी, ये जो बंगाल में हिंसा हुई है उसके लिए ममता बनर्जी जिम्मेदार है। हो सकता है जिम्मेदार हो, हो सकता है कि उनकी राजनीति रणनीति वो जिम्मेदार हो, लेकिन जब आप किसी और की तरफ उंगली करते हैं तो अपनी तरफ जो उंगलियां आएंगी उनका क्या जवाब देंगे। सात करीब ऐसे राज्य हैं, सात राज्य हैं, और एक एक करके उन राज्यों की हिस्ट्री, एक एक राज्य, एक एक करके उन राज्यों का फ्यूचर, राजनीतिक फ्यूचर, वो मैं आपके सामने रखूंगा। और वहां पर मैडम साहब, मैडम जो है साहिबा, वो क्या जवाब देंगी वो ध्यान से देखना। अब और दूसरी खबर देखिए आप, ये आज तक की खबर है, छत से बरसाए पत्थर, फूके वाहन, रामनवमी पर सुलगे बंगाल के दो शहर, महाराष्ट्र गुजरात में भी हिंसा। अब गुजरात में ममता बनर्जी की सरकार है, गुजरात में ममता बनर्जी जो है वो मुसलमानों का तुष्टिकरण कर रही है, महाराष्ट्र में भी उन्हीं की सरकार है, है ना? मैडम साहिबा जवाब दीजिए। स्मृति ईरानी बताइए, अगर बंगाल की हिंसा के लिए ममता बनर्जी जिम्मेदार है तो गुजरात के वडोदरा में जो हुआ उसके लिए कौन जिम्मेदार है? महाराष्ट्र में जो हुआ, मुंबई में जो हुआ उसके लिए कौन जिम्मेदार है? आप ही की सरकार है ना? या फिर जो सुप्रीम कोर्ट के जज ने अभी कहा था कि महाराष्ट्र की सरकार नपुंसक हो गई है, वो सही कहा था क्या? सोचिए जरा इस बात को। अब देखिए आगे मैं आपको खबर दिखाता हूं। एक जरा ये तस्वीर आप देखिए, बात होती है रामनवमी के ऊपर, राम का जुलूस निकालने की, राम के झांके निकालने की, राम के बारे में भजन कीर्तन करने की, लेकिन राम के नाम पर गोडसे का महिमा मंडन, कमाल की बात है साहब। देखिए जरा तस्वीर आप देखिए, और ये जो है ये तस्वीर, ये वीडियो वायरल हो रही, कैसे जो है वो गोडसे का चित्र वो यहां पर दिख रहा है। तो ये सवाल उठेंगे कि नहीं उठेंगे, इन पर बात होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? और यहां पर इतना ही नहीं है, दूसरी खबर आप देखिए, भारत समाचार की खबर आप देखिए। कानपुर रामनवमी पर आयोजित कार्यक्रम में अश्लील डांस, बर्रा के करही में बार बालाओं का अश्लील डांस, मां स्वर्गवासिनी के मंदिर के सामने हुआ था कार्यक्रम। भारी भीड़ के बीच में बार बालाओं ने लगाए ठुमके, वीडियो वायरल। अब इनकी तस्वीर मैं आपको दिखा नहीं सकता हूं, हम तस्वीर दिखा देंगे तो हंगामा हो जाएगा, हम तस्वीर दिखा देंगे तो हमारी वीडियो के ऊपर एक्शन लेने के लिए आ जाएंगे कि देखिए इन्होंने अपनी वीडियो के अंदर यह दिखाया है। लेकिन जो हो रहा है वहां पर उस पर कोई एक्शन नहीं। वहां पर मंदिर के सामने जो है वो रामनवमी के ऊपर वो डांसरों को बुलाया जाता है, महिला डांसरों को बुलवा करके वहां पर ठुमके लगवाए जा रहे हैं, और वहां पर जो है वो भीड़, आप जानते हैं कौन सी भीड़ है वो, वो भीड़ सीटियां बजा रही है, तालियां भी बजा रही है, पैसे रुपए जो है लुटा रही है। सोचिए जरा इस बात को। और दूसरी खबर मैं आपको ये दिखाता हूं कैसे जो है वो चीजें हो रही है। एक और खबर आप देखिए, डीएनए हिंदी ने छापा है, रामनवमी पर कई राज्यों में हिंसा सुलग उठा पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, गुजरात में भी हंगामा, क्या वजह है? वजह तो सबको मालूम है। कैसे एक खास समुदाय या एक खास पार्टी, एक खास तबका उसको फायदा पहुंचता है यह बात किसी से छिपी हुई है क्या कि जब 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 हिंदू मुसलमान की बात होती है, जब जब हिंदू मुसलमान का पैटर्न चलता है, तो किसकी राजनीति तेज होती है? कौन है उस पिच का माहिर? कौन है जो उस पिच के ऊपर खड़े होकर के, हिंदू मुसलमान की पिच पर खड़े होकर के छक्के पर छक्के लगाता है? और कौन है जो हिंदू मुसलमान की पिच पर आते ही हिट विकेट हो जाता है? सोचिए जरा इस बात को, कौन सी राजनीतिक पार्टी है वो, कौन से नेता है वो, सोचिए जरा इस बात को। अब आता हूं मैं आपके सामने जो कल जो हिंसा हुई है उसकी क्रोनोलॉजी को आप समझिए। कल जो हिंसा हुई है उसमें देश भर के कम से कम सात राज्य जहां की मैंने खबरें देखी हैं, हो सकता है कि मैं नहीं देख पाया हूं, और भी राज्यों में खबरें हुई हों। सात राज्य ऐसे हैं जिनके अंदर जो है वो बड़ी हिंसा हुई है या छुटपुट हिंसा हुई है, लेकिन उपद्रव हिंसा की खबरें रामनवमी को लेकर के, रमजान को लेकर के सामने आई है। इसमें बंगाल, इसमें बिहार, इसमें महाराष्ट्र, इसमें कर्नाटक, गुजरात, यूपी और दिल्ली, ये सात राज्य हैं। बंगाल, बिहार, कर्नाटक, दिल्ली, यूपी, गुजरात और साथ ही साथ जो है महाराष्ट्र, ये सात राज्य ऐसे हैं। अब इन सातों राज्यों को आप ध्यान से देखिए, इन सातों राज्यों में क्या है? इन सात राज्यों के अंदर दो राज्य ऐसे हैं जहां पर बीजेपी की प्रचंड बहुमत की सरकार है। उत्तर प्रदेश के अंदर सरकार है और गुजरात के अंदर सरकार है। यूपी में बहुत बड़े लेवल पर नहीं, लेकिन कुछ खबरें जरूर यूपी से निकल करके सामने आई है। हां, वडोदरा के अंदर गुजरात में जो सबसे बड़ा मोदी जी का गढ़, वहां से वडोदरा से कैसी तस्वीरें निकल करके सामने आई है। अब किसकी गलती थी, किसकी गलती नहीं है, यह काम हमारा नहीं है। हो क्यों रहा है यह सवाल हमारा है। यह सवाल तो पूछना चाहिए ना कि आखिरकार हो क्यों रहा है। पूरे देश के अंदर हंगामा हो जाए, सरकार आपकी, डबल इंजन आपका, क्या कर रहे हैं आप? आपको पता ही नहीं है जो पिछले कई सालों से पैटर्न चल रहा है, आपकी तैयारियां क्या है? सोचिए जरा इस बात को। बीजेपी का डबल इंजन की सरकार गुजरात के अंदर और यूपी के अंदर क्यों हुआ? दूसरी चीज आप ये देखिए, इन सात राज्यों में से दो राज्य ऐसे हैं जहां पर बीजेपी को करारी शिकस्त, करारी हार मिली है, बंगाल और दिल्ली। ऐसे राज्य जहां पर पटकनी दे दी, जबरदस्त पटकनी दे दी, पूरी ताकत लगाने के बाद पटकनी दे दी। दिल्ली में तो कैसे जो है वो ढाई के आंकड़े पर नहीं, और बंगाल में ओ दीदी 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 करने के बाद में भी कैसे क्या हालत हुई वो आपने देखा है। अब उसके बाद में आइए, इसके बाद में दो राज्य इसमें ऐसे हैं जहां पर ऑपरेशन लोटस वो चला करके सरकार बनाई, महाराष्ट्र के अंदर और कर्नाटक के अंदर। अब कर्नाटक में दोबारा से चुनाव है और कर्नाटक में एक वो टी राजा, एक आपने देखा होगा जो बीजेपी से सस्पेंडेड विधायक है, वो कैसे हंगामा है, सोचिए जरा इस बात को। अब इसके आगे एक और राज्य ऐसा है, बिहार।
बिहार एक ऐसा राज्य है जहां पर इनकी सरकार थी, लेकिन इन्हीं को पटखनी मिली, सरकार अब जो है विपक्ष की हो गई है, महागठबंधन की हो गई है। अब सोचिए जरा इस बात को कि क्या उसको दोबारा से ले, उस खेमे को तोड़ने के लिए सब कुछ हो रहा? सोचिए जरूर। और सोचिए यह भी कि आखिरकार इतनी मजबूत सरकारें राज्यों के अंदर है, इतनी मजबूत सरकार केंद्र के अंदर है, तो लगातार ये पैटर्न क्यों हो रहा है? गलती किसकी है? ये पकड़ना और ये उंगली करना ये हमारा काम नहीं, हो क्यों रहा है ये पूछना हमारा काम है। गलती जिसकी भी है सरकार उसको पकड़े, सरकार उसको जेल की सलाखों के पीछे डाले, चाहे वो इधर का हो चाहे वो इधर का हो। आप शेयर कीजिए इस खबर को। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके मुझे जरूर बताइए। और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है, घंटी है, उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।